हेलो दोस्तों, इस चैनल हैल पीपी में आप सभी का स्वागत है SSC Special Dictation Series में आज 23 डिक्टेशन हम आप सभी के लिए बोल ले हैं डिक्टेशन हम 80 सब्दोपर्ति मिनट की गती से और फिर 100 सब्दोपर्ति मिनट की गती से बोलेंगे अगर आप हमारे चैनल में अभी नए आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजिए और हमारी आने वाले नए वीडियो के लिए आपको बैल आइकन दबाना होगा जो आप तक सबसे पहले अपनी अपडेट दे देंगी चले स्टार्ट करते हैं असी सब्द परती मिनट की गती से डिक्टेशन इससे पहले अगर आपने इससे पहले के वीडियो नहीं देखें तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं वहाँ प्लेश में आपको पूरी वीडियो पुरानी मिल जाएंगी असी सब्द परती मिनट की गती से डिक्टेशन स्टार्ट करेंगे ठीक तीन सेगिंड के वाद रेडी स्टार्ट महोदे महादेवी जी ने अपने वेक्तित्त का स्वयम निर्मान किया और अपने पत की स्वयम रचना की अपनी पूरी छमता के साथ पत की बाधाओं को चुनोती तेती हुई जीवन में अग्रसर हुई उनके अपने पती के साथ सोजन्य पूर्ण संबंद थे पर पूरुस के अधिकार को नकार कर वे समाज को संबवतो यहो बताना चाहती थी कि नारी पूरुस से स्वतंत्र होकर भी अपना अस्तित्व बनाए रख सकती है और पूरुस निरपेक्ष नारी के अस्तित्व को भी मानेता मिल सकती है उन्हें नारी के पूरुस के द्रिश्ची कोण पर छोब था पूरुस ने कभी नारी के अभाव का अनभव करना ही नहीं सीखा इस्तिरी को परतेग पग पर परतेग सांस के सांत पूरुस से सायता की भिक्षा मांगते हुए चलना पड़ता है समाज संगठन में नारी अपना नीजी योगदान दे सकती है समाज की समस्याओं का समाधान नारियां अपने ढंग से कर सकती है और स्वस्त संबंधों की इस्तापना भी की जा सकती है पूरुस परधान भारतिय समाज में परवस्ता और परतंतरता की स्रिंखलाओं को तोड़ कर भारतिय नारी स्वतंतर जीवन भी जी सकती है इसको उन्होंने सो उधारन स्वयम अपने जीवन द्वारा परमानित करके दिखाया इस परकार काम सकती उर्जा के रूप में विक्सित हुई महादेवी के व्यक्तित्व में काम सकती का परतिबंधित और दिशांतरन रूप विक्सित हुआ जो सामाजिक द्रिश्ची से उपयोगी सिद्ध हुआ महादेवी जी के व्यक्तित्व में मानसिक द्वंध की परमुकता बाल्या अवस्ता से ही देखने को मिलती है विवा को अस्विकार करके स्वयम के लिए द्वंधात्मक इस्तिती उत्पन की तथा परिणाम तहो उन्हें मानसिक तनाव का सामना करना पड़ा उनके व्यक्तित्व में भावुकता और बौत धिकता के अध्वुत मेल सिक्छा अयम आध्यात्म के परभाव से तनाव से मुकती पाने के लिए अलोकिक प्रिय का संबल लिया और काववी के छेत्र में रचनात्मक दिर्श्ची कोन अपनाया व्यक्ति से समिष्ची की समस्याओं के समाधान में स्वयम को व्यस्त रखा और अपनी मानसिक सकती का सदुपियोग किया उनका व्यक्तित्व सिर्जनात्मकता का परतीक बन गया उन्होंने अपने सबल व्यक्तित्व द्वारा अपनी परिस्तितियों को चुनोती देकर मनो अनुकूल पत का चुनाओ किया अपने आत्म विश्वास को उन्होंने कभी नहीं खोया जिस मार्ग पर चल पड़ी कभी नहीं लोटी महादेवी जी ने अपनी इच्छा सकती का परियोग करके अपने दुख को अभिसाब बनाने की अपेक्चा सकती बना लिया दीपक से उन्होंने जलकर दिप्त होने के और कमल के विकास सील होने की प्रेणना ली नारी जीवन की उन्नती के लिए वे सदेव तदपर रही वे स्वयम कनिया वद एवं बाल विवा संबंदी नारी समस्याओं से परेचित थी और स्वयम को भी कुछ सीमा तक उलजाना पड़ा अतो इसके वुरिद आवाज उठाई गई की समाज नारी की सकती और छमता समझे नारी भोग्या नहीं है सकती है निरासरित नहीं आसरे दातरी है उन्होंने स्वयम नारी जाती में आत्म हींता की गरंथी को आत्म विश्वास तथा आत्म गौरव द्वारा विजय प्राप्त करके नारी जाती के सामने आदर्स प्रस्तुद किया उन्हें भारत देश में नारी की इस्तिती पर छोब था नारी आज अलंकरन मात्र है पुरुस उसे भोग रहा है सभापती महोदै मुझे संसार भर से आये हुए परतिश्चित न्याय सास्त्रियों के इस सम्मेलन में सामिल होकर बड़ी परसनता हो रही है मुझे बताया गया कि यह पहला अवसर है जबकि इंटरनेशनल बार एसोसेशन लो एसिया और भारतिय बार एसोसेशन द्वारा संयुक्त रूप से इस परकार का छेत्रियों सम्मेलन आयोजित किया जा रहा है जिसमें उन आम कानूनी समस्याओं पर विचार विमर्स किया जाएगा जो हमारे सामने मौजूद हैं साथ ही उन समस्याओं पर विचार किया जाएगा जो तेजी से बदल रही इस दुनिया के सामने आ सकती है जिससे की विभिन भारी परिवर्तनों के लिए पहले से ही तैयारी की जा सके और अगले पंदरा वर्सों में इस सदीत के अंत तक न्याय की उचित और आदर्स विवस्ता की जा सके मुझे खुसी है कि इस सम्मेलन में ऐसे लोगों को जिन्हें सुविधाएं हासिल नहीं हैं खास तौर से इस्तरियों को कानूनी सायता दिये जाने के बहुत ही महत्वपूर्ण विशे पर चरचा होगी मैं कामना करता हूँ कि इस सम्मेलन मैं जो विचार विमर्स होगा उसका आने वाले पंदरा वर्सों के दोरान रास्टिये और अंतर रास्टिये कानून बनाने की परकिरिया पर लाब दायग परभाव पड़ेगा प्राचीन काल से ही भारत मैं कानून को निहायत सम्मान की द्रिश्ची से देखा जाता रहा है वास्तो मैं धरम या मजहब हमारे लिये ऐसे धार्मिक आध्यात्मिक नैतिक और आर्थिक आचार नियमों का एक ताना बाना रहा है जो अपने अपने छेतरों में पूरी तरह से परिभासित कानूनों द्वारा निर्धारित है इन कानूनों का पालन पूरी मानसिक, सारिरिक और आध्यात्मिक इमान दारी के साथ करना होगा कानून के निश्चा पूर्वक पालन के कारण ही हमारी सब्यता और संस्कृती सदियों से राजनीतिक उथल पुथल और विदेशी हमलों के बावजूत ना केवल जीवित ही रही है बलकि इसने एसिया के दूसरे देशों के लोगों को भी परभावित किया है दोस्तों ये था सिसब्द परदिम्न की गति से बोला गया डिक्टेशन अगर आप great C की तेयारी कर रहे हैं तो इसका transcription जरूर कीजिएगा अब समय है great C की तेयारी करने वालों के लिए sorry पहले great D की तेयारी करने वालों के लिए काफी अच्छा डिक्टेशन था अब समय है great C का डिक्टेशन जो होगा 100 सब्द परतिम्नट की कति से अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर के लिए जिगा चलिए स्टार्ट करते हैं ग्रेट सी के लिए डिक्टेशन जो सुरू होगा ठीक तीन सेकिंड के बाद रिडी स्टार्ट महोदय महादेवी जी ने अपने वेक्तित्व का स्वयम निर्मान किया और अपने पत की स्वयम रचना की अपनी पूरी छमता के साथ पत की बाधाओं को चुनोती देती हुई जीवन में अग्रसर हुई उनके अपने पती के साथ सौजन्य पूर्ण संबंध थे पर पूरुस के अधिकार को नकार कर वे समाज को संभव तो यह बताना चाहती थी कि नारी पुरुस से स्वतंत्र होकर भी अपना अस्तित्व बनाए रख सकती है और पुरुस निरपेक्ष नारी के अस्तित्व को भी मानिता मिल सकती है उन्हें नारी के पुरुस के दिर्ष्टी कोण पर छोब था पुरुस ने कभी नारी के अभाव का अनुभव करना ही नहीं सीखा इस्तिरी को परतेग पग पर परतेग सांस के साथ पुरुस से सायता की भिक्षा मांगते हुए चलना पड़ता है समाज संगठन में नारी अपना नीजी योगदान दे सकती है, समाज की समस्याओं का समाधान नारी अपने ढंग से कर सकती है और स्वस्त संबंदों की इस्तापना भी कर सकती है पुरुस परधान भारतिय समाज में परवस्ता और परतंतता की स्रिंखलाओं को तोड़ कर भारतिय नारी सतंत्र जीवन भी जी सकती है इसको उन्होंने सो उधारन स्वयम अपने जीवन द्वारा परमानित करके दिखाया इस बरकार काम सकती उर्जा के रूप में विक्सित हुई महादेवी के व्यक्तित्व में इस काम सकती का परतिवंदित और दिशान अंतरन रूप विक्सित हुआ जो सामाजिक द्रिश्ची से उपयोगी सिद्ध हुआ महादेवी जी के व्यक्तित्व में मानसिक द्वंद की परमुकता बाल्या अवस्ता से ही देखने को मिलती है विवा को अस्विकार करके स्वयम के लिए दव दंद्वात्मक इस्तिती उत्पन की तथा परिणामत हो उन्हें मानसिक तनाव का सामना करना पड़ा उनके व्यक्तित्व में भावकता और एवं बौद्दिकता के अधुद मेल सिख्चा एवं आध्यात्म के परभाव से तनाव से मुगती पाने के लिए अलोकिक प्रिय का संबल लिया तथा काव्य के छेत्र में रजनात्मक दिश्ची कोण अपनाया व्यक्ति से समस्ची की समस्याओं के समाधान में स्वयम को व्यस्त रखा और अपनी मानसिक सकती का सदुप्योग किया उनका व्यक्तित्व सिर्जनात्मकता का परतीक बन गया उन्होंने अपने सबल व्यक्तित्व द्वारा अपनी परस्तितियों को चुनोती देकर परतीकूल पत का चुनाव किया अपने आत्म विस्वास को उन्होंने कभी नहीं खोया जिस मार्ग पर चल पड़ी कभी नहीं लोटी महादेवी जी ने अपनी इच्छा सकती का परियोग करके अपने दुख को अभिसाप बनाने की अपेक्षा सकती बना दिया दीपक से उन्होंने जलकर दिप्त होने के और कमल से विकास सील होने की प्रेणा ली नारी जीवन की उन्नती के लिए वे सदेव तत पर रही वे स्वयम कनिया वद तथा बाल विवा संबंदी नारी समस्याओं से परिचित थी और स्वयम को भी कुछ सीमा तक उलज्जाना पड़ा अतहो इसके विरुद समाज उठाई गई समाज नारी की सकती और छमता समझे नारी भोग्या नहीं सकती है निरासरित नहीं आसरे दातरी है उन्होंने स्वयम नारी जाती में आत्म हींता की गरंती को आत्म विश्वास तथा आत्म गौरव द्वारा विजय पराप्त करके नारी जाती के सामने आदर्स परस्तुत किया उन्हें भारत देश में नारी की इस्तती पर छोब था नारी आज अलंकरण मात्र है पुरुस उसे भोग रहा है सबाबती महोदै मुझे संसार भर से आये हुए परतिश्चित न्याय सास्त्रियों के इस सम्मेलन में सामिल होकर बड़ी परसनता हो रही है मुझे बताया गया है कि यहोँ पहला अवसर है जबकि इंटरनेशनल बार एसोसेशन लौ एसिया और भारतिय बार एसोसेशन द्वारा संयुक्त रूप से इस परकार का छेत्रिय सम्मेलन आयोजित किया जा रहा है जिसमें उन आम आदमियों की समस्याओं पर विचार विमर्स किया जाएगा जो हमारे सामने मौजूद हैं साथ ही उन समस्याओं पर भी विचार किया जाएगा जो तेजी से बदल रही इस दुनिया के सामने आ सकती हैं जिससे की विविन भारी परिवर्तनों के लिए पहले से ही तैयारी की जा सके और अगले पंदरा वर्सों में इस सदी के अंत तक नियाय की उचित और आदर्स व्यवस्ता की जा सके मुझे खुसी है कि इस सम्मेलन में ऐसे लोगों को जिने सुविधाएं हासिल नहीं हैं खास तोर से इस तरियों को कानूनी सायता दिये जाने के बहुत ही महत्वपून विसे पर भी चर्चा होगी मैं कामना करता हूँ कि इस सम्मेलन में जो विचार विमर्स होगा उसका आने वाले 15 वर्सों के दोरान रास्चिय और अंतर रास्चिय कानून बनाने की परकिरिया पर लापदायक परभाव पड़ेगा प्राचीन काल से ही भारत मैं कानून को निहायत सम्मान की द्रस्ची से देखा जाता रहा है वास्तों में धरम या मजहब हमारे लिए ऐसे धार्मिक आधियात्मिक नैतिक और आर्थिक आचार नियमों का एक ताना बाना रहा है जो अपने अपने छेत्रों में पूरी तरह से परिभासित कानूनों द्वारा निर्धारित है इन कानूनों का पालन पूरी मानसिक सारिरिक और आधियात्मिक इमानदारी के साथ करना होता है कानून के निश्चा पूरवग पालन के कारण ही हमारी सब्यता और संस्कृती सदियों से राजनेतिक उथल पुथल और विदेशी हमलों के बावजूत ना केवल जीवित ही रही है बलकि इसने एसिया के दूसरे देसों के लोगों को भी प्रभावित किया है और मानव चिंतन के विकास में योगदान दिया है पासान काल से लेकर आज के निहायत ही ओध्योगिक वातावरण तक समाज की प्रगति के साथ कानून की धारणा में भी भारी परिवर्तन हुए हैं बैल गाड़ी के युग से आज के सुपरसोनिक युग तक आने में मनुस्य की गतिविधियां इतनी बड़ गई हैं कि जिनके पहले कभी कलपना भी नहीं की जा सकती थी इन बदली हुई परिस्तितियों के लिए सामाजिक अनुसासन ही बिलकुल ही नई विवस्ता की जरूरत है जनसंक्या में भारी विर्धी इंसान की अनेक परकार की गतिविधियों तता ऐसे ही अनेक विविन कारणों से आज की दुनिया में नियाय परनाली पर भारी परभाव पड़ रहा है जो कानून पहले बनाए गए थे और जो नियाय विवस्ता एक निश्चित सामाजिक परनाली को लेकर तैयार की गई थी वहो आज के इस जबरदस्त और अचानक परिवर्तन को देखते हुए बिलकुल अपूर्ण साबित हो रही है किसी दूसरे विकास सील संस्ता की तरह ही कानून इस्तिर नहीं हो सकते उन्हें बदलते हुए आला हालात की जरुतों के अनुसार लगातार अपने आप को ढालना होगा यहाँ अनुमान लगाना संभव नहीं की बविश्य में कानून के छेत्र में आने वाली समस्याओं के क्या कानूनी हल निकाले जाएंगे इस चौब दोस्तों यह था सौ सब्दपर्ति मिनट की कति से बोला गया ग्रेट सी के लिए डिक्टेशन आपको हमारे डिक्टेशन कैसे लगें इसके बारे में जरूर बताईएगा कमेंट बॉक्स में अगर हमारे चैनल अभी नए आये हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीज करें तो आप सब्सक्राइब को अच्छे से करका यह काम रही है कोई टेंसल नेनी की जरूरत नहीं है थैंक यू